ooty tamilnadu का एक ऐसा हिल स्टेशन जो पूरे south india में अपने खूबसूरती को लेकर इतराता है, और इतराए भी क्यों ना। पाइन ट्रीज से भरे हसीन रास्ते, टी गार्डन्स वाली वादियां, लेक्स, वाटरफॉल्स, सब कुछ तो है यहाँ पर।
ooty में मेरी आज की ट्रिप की शुरुआत हो गई है, लगभग साढ़े दस बज रहे हैं और यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले पूरे ooty का सबसे खूबसूरत टी गार्डन दिखा देता हूँ। मेरे रिजॉर्ट के पास में ही है ये। अगर आप देखोगे प्रॉपर ऑर्गेनाइज मैनर में यहाँ पर टी गार्डन ये बना हुआ है, क्यारियाँ पूरी बनी हुई हैं। और इस टी गार्डन का जो नाम है श्री वेंकटेश्वरा टी इंडस्ट्रीज़, यहाँ पर फैक्ट्री भी है। ये जब आप ooty कोटागिरी के साइड में जाते हैं तो पड़ता है। ये बिल्कुल भीड़ भाड़ से दूर है, कोई क्राउड नहीं है यहाँ पे। आराम से जी भर के फ़ोटोज़ खिंचवाओ, टाइम लो अपना, कोई दिक्कत की बात यहाँ पे नहीं है। लोकेशन मैं दे दूंगा, आप यहाँ पे इजीली आ जाओगे। पर बहुत खूबसूरत है और पूरी ooty का सबसे खूबसूरत है। बाकी और भी प्लेस यहाँ की एक्सप्लोर करते हैं।
ooty tamilnadu में स्थित है और यहाँ पहुँचने के तीन ऑप्शंस हैं। पहला बेंगलोर, दूसरा मैसूर और तीसरा कोयम्बटूर। तीनों ही जगह एयरपोर्ट और रेलवे स्टेशन भी है और तीनों में से किसी भी जगह पहुंचने के बाद आपको ooty की डायरेक्ट बस मिल जाती है।
ooty के बस स्टैंड पे मैं आ चुका हूँ और ये आपके सामने यहाँ पर बस स्टैंड है। यहाँ पर कोयम्बटूर, मैसूर, coonoor, बैंगलोर से डायरेक्ट बस मिल जाती है आपको। और बस कुछ इस तरह की रहती है, ए सी नॉन ए सी बस मिल जाती है। सबसे बढ़िया साधन है कि आप पहुंच जाएं बैंगलोर और वहां से डायरेक्ट आपको ए सी बस बढ़िया मिल जाती है यहाँ तक के लिए। प्राइवेट भी चलती है और पब्लिक भी चलती है और ईज़िली मिल जाती है। ऑनलाइन वगैरह आप चेक कर लें और वहाँ से आप करवा के आ सकते हैं, यहाँ तक ooty तक पहुँच सकते हैं। नॉर्मल पैसे बजट फ्रेंडली है, पैसे बचाने चाहते हैं तो ये बस से भी आ सकते हैं आप।
ooty में घूमने के लिए आप अपने दिन की शुरुआत सुबह नौ बजे तक कर दें और पहले दिन आप यहाँ की सिटी में ही पड़ने वाली प्लेसेस को कवर कर सकते हैं।
ooty के बीच शहर में ही पड़ता है यहाँ का botanical garden और उसके गेट पर आकर मैं खड़ा हो गया हूँ टिकट लेने के लिए। टिकट प्राइस यहाँ पे पता करते हैं। टाइमिंग आप देख लो, सुबह सात बजे से साढ़े छः बजे शाम तक खुला होता है। और जो टिकट प्राइस है इधर लिखा है इंग्लिश में पचास रुपये टिकट प्राइस यहाँ पे है। यहाँ पे लैंग्वेज का ऐसा कोई इशू आपको नहीं होगा, जनरली टूरिस्ट प्लेस पे है तो लोग समझते हैं, बाकी इंग्लिश तो सब समझते हैं और हिंदी भी समझ जाते हैं। तो लैंग्वेज इशू अगर आपके माइंड में है तो यहाँ पे कुछ नहीं होने वाला है। चलते हैं अंदर, देखते हैं botanical garden यहाँ का ooty का।
ooty का botanical garden काफ़ी पुराना है और अठारह सौ अड़तालीस में विलियम ग्राहम द्वारा स्टेब्लिश किया गया था।
इस गार्डन में भी अलग-अलग गार्डन्स बनाए गए हैं और यहाँ का ग्लास हाउस भी आपको काफ़ी अट्रैक्ट करेगा। पूरे ooty में बोटैनिकल गार्डन के लिए गूगल पर सबसे ज़्यादा रिव्यूज़ हैं, तो इस तरह से ये यहाँ की सबसे टॉप टूरिस्ट प्लेस है।
ooty का botanical garden मतलब दिल को छू जाता है। ऊपर बढ़िया फॉग दिखता रहता है, बादल उसके ऊपर बढ़िया तैरते हुए दिखेंगे और यहाँ पर नीचे ये हरा भरा सा गार्डन, बढ़िया बच्चे मस्त एंजॉय कर रहे हैं। ये बहुत सुंदर गार्डन है और यहाँ पर पचास रुपये आप जब दे के आते हो तो ये पूरा आपके लिए वसूल होता है। और जो मौसम है ना यहाँ ooty का, वो चार चांद लगा देता है। बात अगर मौसम की करें कि ooty में कब आना चाहिए, तो आप पूरे साल कभी भी आ सकते हो, बट जो बेस्ट टाइम टू विज़िट होता है आपका अक्टूबर से लेके मार्च तक होता है। लेकिन इसके बाद गर्मी छुट्टियों में भी अप्रैल मई जून में, जहाँ बाकी जगहों पे काफ़ी गर्मी होती है, ये परफेक्ट प्लेस है घूमने के लिए। इसीलिए मैंने बोला कि साल भर यहाँ आ सकते हो। और जब आप मानसून में आते हो तब यहाँ पर बढ़िया बारिश का भी मज़ा लेना चाहते हो, बारिश पसंद है तो उस टाइम भी आप आ सकते हो, क्योंकि बारिश में एक अलग ही ब्यूटी होती है और भी ज़्यादा बादल करीब से आकर तैरते रहते हैं। तो ये ooty का समय है, कभी भी बैग उठाओ आ जाओ। और एक अच्छी चीज़ मैंने देखी, यहाँ जब आओगे आप हरी भरी आपको ये जगह दिखाई देगी।
वैसे अगर आप कोयम्बटूर की तरफ से आ रहे हैं तो मेट्टुपल्लियम रेलवे स्टेशन से ooty की टॉय ट्रेन के सफ़र का आनंद लेकर भी आप ooty पहुंच सकते हैं।
ooty घूमने के लिए मैंने यहाँ पर स्कूटी ले रखी हुई है, लेकिन ये स्कूटी मैं Mysore से रेंट करके आया हूँ। यहाँ पर ooty में आप स्कूटी रेंट नहीं कर सकते, यहाँ कोई मतलब प्रॉपर शॉप मुझे नहीं मिली है। और गूगल पे भी सर्च करोगे आप तो प्राइवेट नंबर की गाड़ियाँ ही रेंट वगैरह के लिए मिलेगी, तो आप वो गूगल पे चेक कर सकते हो। बाकी अदर स्टेट की भी आप लाओगे तो हो सकता है कि आपको कहीं पर प्रॉब्लम हो जाए, लेकिन मुझे अभी तक तो वैसे प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ी है। अगर आप आ, कपल वगैरह हैं, कम बजट रख रहे हैं तो आप ऑटो वगैरह से घूम सकते हैं। और अगर आपका बजट ठीक ठाक है, हनीमून पे आए हैं, प्रॉपर छुट्टियां बिताने आए हैं, तो आप यहाँ पे पैकेज ले लें, कार से घूम लें। कार में आप उसमें पैकेज में आपका साइट सीन भी हो जाता है, प्लस होटल भी हो जाता है, खाना पीना भी हो जाता है। तो वो पूरा पैकेज आपके लिए अगर लेना है तो कॉन्टैक्ट डिटेल मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। बाकी यहाँ पे बस से भी टूर होता है, पर वो बहुत कंफर्टेबल नहीं रहती है, छोटी सी बस रहती है और सीट्स भी कंफर्टेबल नहीं रहेगी। तो सबसे अच्छा साधन है या तो आप पैकेज कर लो, कार से घूम लो, या तो आपके लिए ये है स्कूटी, लेकिन इसके लिए भी यहाँ पे ये नहीं मिलेगी।
ooty के बोटैनिकल गार्डन से केवल तीन किलोमीटर की ही दूरी पर पड़ता है ooty बोट हाउस, जहां की एंट्री फीस केवल पंद्रह रुपए है।
ooty के बोट हाउस के अंदर आप सभी का स्वागत है। लेक भी दिखाता हूँ और बाकी चीज़ें भी बताता हूँ। ये जो आप देख रहे हो पीछे टिकट काउंटर है और इधर मेरे लेक है। उसके पहले थोड़ी और चीज़ें दिखा देता हूँ।
यहाँ पर ये गार्डन है जहाँ आप बच्चों के साथ बढ़िया मस्ती वगैरह कर सकते हैं और उधर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा एडवेंचर पार्क वगैरह है। कुछ करना चाहते हो आप एडवेंचर एक्टिविटीज़ वगैरह तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हो। अब बोटिंग के क्या चार्जेस हैं? यहाँ पर दो तीन तरह की बोटिंग होती है। पैडल बोट हो जाती है, रो बोट होती है और मोटर बोट होती है। तो अगर आप पैडल बोट दो लोगों के लिए होता है उसमें आपके साढ़े तीन सौ रुपये लगते हैं। और बोटिंग करने के लिए जो लेक है वो रही आपके सामने, ये है पूरी लेक। और साढ़े नौ सौ में आप इसमें मोटर बोट में कर सकते हो। ये आप देखो, ये यहाँ की ooty की बड़ी सी लेक है, वो पैडल बोट है, उसमें आराम से बैठो और बोटिंग करो। सो फैमिली के साथ आओगे आप तो एंजॉय ज़रूर करोगे इस जगह को। और ooty की मस्त विजिट प्लेस है ये, और लेक प्यारी भी लगती है बहुत यहाँ पर ये।
ooty लेक पर थोड़ा टाइम बिताने के बाद अब बारी थी थोड़ी पेट पूजा की।
ooty में नॉर्थ इंडियन फूड ढूंढ रहे हैं आप तो आपको मिल जाएगा यहाँ पर। वेजिटेरियन रेस्टोरेंट भी मिल जाते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं है पर यहाँ मिल जाते हैं। प्राइस की बात करें तो यहाँ पर अगर दाल फ्राई मैंने ये लिया हुआ है, एक सौ बीस रुपये की दाल फ्राई ये मिली है, मलाई कोफ्ता लिया है एक सौ साठ सत्तर की मिली है। रोटी यहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा महंगी मिलेगी, पैंतीस रुपये की, मतलब ये एक रोटी पड़ी है। तो रोटी थोड़ी कॉस्टली है, बाकी सब जनरल रेट है जैसा कि होता है। रेस्टोरेंट कुछ इस टाइप का है, मैं ये दिखा देता हूँ। वेजिटेरियन रेस्टोरेंट रेस्टोरेंट है, मेन मार्केट में है, प्रीति वेजिटेरियन रेस्टोरेंट। तो आप गूगल पे सर्च करें, वेजिटेरियन ऑप्शन आपको मिल जाएंगे।
वैसे पैसे सेव करना चाहते हैं तो यहाँ के अपर बाजार मार्केट में पचास से साठ रुपए में भी पेट भर खाना मिल जाएगा।
ooty में अगर आप शॉपिंग का ऑप्शन ढूंढ रहे हैं तो आप यहाँ की अपर बाजार मार्केट में चले आएँ। यहाँ
यहाँ पे आपको सारी अच्छी चीज़ें मतलब मिड रेट में, बहुत सस्ती नहीं, बहुत ज़्यादा महंगी भी नहीं, मिड रेट में मिल जाएगी।
हाँ, मतलब यहाँ पे आप जैसे एक हमारे शहर में होता है ना चौक बाज़ार टाइप का, वैसा ही कुछ यहाँ पर है। आपको खाने पीने के भी ऑप्शन मिलेंगे, कपड़ों के ऑप्शन मिलेंगे और वो थोड़ा एक मार्केट वाला जो माहौल होता है ना वो भी यहाँ पर मिल जाता है। और छोटी से लेके बड़ी हर तरह की दुकान है, ऐसी दुकानें भी मिल जाएंगी, बड़े रेस्टोरेंट्स वगैरह भी मिल जाएंगे। ये रहा यहाँ पे बड़ा बन रहा है, ये सब यहाँ पे आना तो आप ट्राई करना साउथ इंडियन फूड थोड़ा सा। और बाकी अभी मैं जा रहा हूँ एक और प्लेस पे, और वो होगी ooty की टॉय ट्रेन।
ooty का रेलवे स्टेशन यहाँ के गवर्नमेंट बस स्टैंड के सामने ही है। हालांकि इस रेलवे स्टेशन को ooty नहीं उडाग मंडलम के नाम से जाना जाता है।
ooty में चलती है टॉय ट्रेन और टॉय ट्रेन का सफ़र भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। मैं भी करने वाला हूँ यहाँ टॉय ट्रेन का सफ़र। और ये रहा यहाँ का छोटू सा रेलवे स्टेशन और अभी थोड़ी देर में बस ट्रेन चलने वाली है। सारी डिटेल आगे बताता हूँ मैं।
ooty की टॉय ट्रेन में सफ़र करना काफ़ी रोमांचक होता है, जिसमें आपको छोटे-छोटे से रेलवे स्टेशंस, टी गार्डन्स और ढेरों व्यूज़ देखने को मिलते हैं। ooty से coonoor तक के इस सफ़र को आप लगभग साढ़े तीन सौ रुपये में कर सकते हैं और अगर पैकेज लेते हैं तो ट्रैवल एजेंट्स आपकी इस बुकिंग में हेल्प भी कर देते हैं।
coonoor में मैं पहुंच गया हूं और ट्रेन जर्नी बहुत मज़ेदार रही। अगर आप ये जर्नी करना चाहते हैं तो एडवांस में पहली चीज़ रिजर्वेशन करवा लें, दूसरी चीज़ आप उडागमंडलम यानी कि ooty से coonoor तक का ही टिकट करवाएं आ, एक घंटे में, क्योंकि ये जर्नी हो जाती है। एक ट्रेन चलती है जो कि उडागमंडलम से मेट्टुपल्लियम तक जाती है और लगभग तीन साढ़े तीन घंटे की जर्नी होती है, लेकिन उसमें शायद आप बोर हो जाएँ, तो बेटर है कि आप ये एक घंटे की जर्नी को एंजॉय करें और वापस coonoor में आके वापस से आप ooty चले जाएँ और वहाँ पर स्टे करें।
coonoor से ooty केवल बीस किलोमीटर की ही दूरी पर पड़ता है और केवल बीस रुपए में ही आपको यहाँ से ooty की बस मिल जाती है। हालांकि इसमें काफ़ी भीड़-भाड़ होती है, इसलिए फैमिली हो तो कार से जाना प्रेफर करें।
ooty में मेरा जो स्टे है वो टी गार्डन के बिल्कुल बीच में है। ये पूरा रिजॉर्ट है, ये अगर आप देखोगे तो टी गार्डन इसमें ही है। और ये रूम मैं इधर दिखाता हूँ, इधर आप देखो पूरी हरियाली भरी पड़ी है। और अंदर चलते हैं, यहाँ पर ये आप देखो डबल बेडरूम है और इधर पूरा टी गार्डन का बाहर का नज़ारा दिखाई देता है। और इधर भी है और ये भी पूरी ग्लास वगैरह लगी है, तो आप आराम से बाहर देख सकते हो। तो ooty में ऐसे कई सारे रिजॉर्ट हैं और अगर आप भी स्टे करना चाहते हो तो जनरली चार हज़ार, पाँच हज़ार, छः हज़ार तक रेट जाते हैं इसके। अब डिपेंड करता है आपका बजट क्या है। सस्ते वाले भी मिल जाते हैं, मतलब कि पंद्रह सौ दो हज़ार वाले होटल अगर करना चाहते हो तो वो तो यहाँ पे है ही, पर इसके अगर आपको करने हैं तो बजट ज़्यादा जाएगा। बाकी अगर आप बुक करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डिटेल कॉन्टैक्ट दे दूँगा, आप कॉन्टैक्ट कर लेना। पैकेज वगैरह पूरा करवाना है तो पैकेज आप करवा सकते हो और ऐसे स्टे में बढ़िया सा रहना चाहते हो तो ये ऑप्शन तो है ही।
ooty के छोटू से टाउन में ही रोज़ गार्डन भी है और ये प्लेस भी बहुत प्यारी सी है, जहाँ से ooty का वो हिल स्टेशन वाला पूरा व्यू दिखाई देता है।
गवर्नमेंट रोज़ गार्डन के अंदर आ गया हूँ और ऊपरी हिस्से में यहाँ पर मुझे रोज़ देखने को नहीं मिले, और जब नीचे मैं आया हूँ तो यहाँ पर ये पूरा रोज़ देखने को अच्छे से मिल रहा है। लेकिन स्टिल अभी यहाँ पर उतने रोज़ नहीं हैं जितने होने चाहिए। और मैं आया हूँ यहाँ पे मार्च में, बट अगर आप अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त वगैरह में आते हैं तो आपको यहाँ पर अच्छे रोज़ देखने को मिलते हैं। पंद्रह अप्रैल के बाद इन्होंने बोला है कि पूरा बढ़िया गार्डन भर जाता है। फ़िलहाल ये ऐसा है और यहाँ पे नीचे हिस्से में इतना देखने को मिल रहा है। ये गार्डन काफ़ी बड़ा सा है, वो दूर तक आप देखते हो तो पूरा दिखाई देता है। और सबसे ख़ास बात है, यहाँ अगर रोज़ नहीं भी मिलते तो वो पूरा जो ooty का व्यू है ना, वो आपको यहीं इस गार्डन में मिलता है। तो आना ज़रूर यहाँ पर। यहाँ गुलाबों की जो महक है वो मतलब दिल को एकदम प्रसन्नचित्त कर देगी। देखो कितने प्यारे बड़े बड़े गुलाब यहाँ पे दिख रहे हैं, सामने से देखोगे तब आपको बहुत अट्रैक्ट करेगा ये।
रोज़ गार्डन की एंट्री फीस चालीस रुपये है और पूरे ooty की टूरिस्ट प्लेसेस जनरली सुबह नौ बजे से शाम चार या पाँच बजे तक ओपन रहती है।
ooty में जब आप आते हैं तो यहाँ पर चॉकलेट्स ज़रूर लेना। यहाँ पे चॉकलेट फैक्ट्री तो है ही, उसके अलावा यहाँ पे चॉकलेट्स की बहुत सारी शॉप्स होती हैं और बहुत वाजिब दामों में आपको चॉकलेट्स वगैरह मिल जाती हैं और यहीं की लोकल बनी हुई चॉकलेट्स होती हैं, तो आप गिफ्ट वगैरह अपने चाहने वालों के लिए, रिलेटिव्स के लिए, फ्रेंड्स के लिए ले जा सकते हैं। मैं भी ले रहा हूँ। यहाँ पर बहुत सारे फ्लेवर मिलते हैं, जेम्स वगैरह है और मैंगो फ्रूट है, फ्रूट एंड नट है, कैशू है, पाइनएप्पल फ्लेवर है, बहुत सारे हैं आपके सामने यहाँ पे भरे पड़े हैं। तो टॉफ़ीज़ लेनी हो चाहे चॉकलेट्स लेनी हो, सारा यहाँ पे अवेलेबिलिटी आपको मिल जाती है। ooty में अब मैं निकल रहा हूँ यहाँ के प्याकरा रूट की तरफ, जहाँ पर कुछ वाटरफॉल हैं, लेक है और कुछ व्यू पॉइंट्स हैं। चलते हैं प्याकरा की तरफ इस खूबसूरत से रास्ते से।
ooty की ट्रिप जनरली तीन दिनों में हो जाती है, जिसमें एक दिन लोकल साइट सीन का, दूसरा दिन कुन्नूर रूट के प्लेसेस का और तीसरा प्याकरा रूट का होता है, जिसके शुरुआती रास्तों की पहली डेस्टिनेशन है पाइन फॉरेस्ट, जो कि मेन ooty से लगभग आठ किलोमीटर दूर है।
नाइन्टीज़ की कई सारी मूवीज़ की शूटिंग यहाँ ooty में हुई है और कई सारी मूवीज़ में आपने उस टाइम देखा होगा, शायद क़यामत से क़यामत तक में देखा होगा, वो पेड़ के पीछे जूही चावला और आमिर खान वो शूटिंग करते रहते हैं, मतलब डांस चलता रहता है गिरते गिरते बच्चा। तो ऐसा कुछ यहाँ पे आपको वो पाइन फॉरेस्ट ये है पूरा, पाइन के ट्रीज़ यहाँ पर देखने को मिलेंगे, खूब लंबे लंबे हैं, कॉम्प्लान पी के लंबे हो गए हैं बहुत ज़्यादा। <laughs> बाय the way चलते हैं थोड़ा सा आगे और और इस पॉइंट को वहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ क्या है बाकी। सो पाइन फॉरेस्ट में जैसे ही आप एकदम नीचे आ जाते हैं, यहाँ पर आपको ये लेक दिखाई देती है। अब ये प्याकरा वाली ही लेक है या फिर कोई अलग है ये तो नहीं पता, लेकिन यहाँ पे आप हॉर्स राइडिंग वगैरह कर सकते हैं और बढ़िया बढ़िया फ़ोटोज़ क्लिक करवा सकते हैं व्यूज़ के साथ, पाइन फॉरेस्ट के साथ। मज़ा आएगा यहाँ पे आके। तो यहाँ से अब चलते हैं प्याकरा के और भी जो रास्ते में अभी रूट पड़ते हैं, जो प्लेसेस पड़ती है, क्योंकि इस रूट पे आपको कई सारी प्लेस देखने को मिल जाएगी।
और चार किलोमीटर और चलकर आप पहुंच जाते हैं एक और प्लेस पर।
प्याकरा रूट के सेकंड पॉइंट पे पहुंच चुका हूं मैं, जिसको कहते हैं सिक्स्थ माइल व्यू पॉइंट। यहाँ पर इस जगह पे तो कुछ नहीं दिखेगा, लेकिन इन पेड़ों को क्रॉस करने के बाद सीन आएगा।
तो आ गया हूँ उस पॉइंट पे मैं, और अगर आप सामने देखोगे पूरी प्लेन फील्ड है ग्रास की, और उसके पीछे पेड़ वगैरह हैं, माउंटेन्स है, बीच में उधर लेक भी है। सो, ये है सिक्स माइल व्यू पॉइंट। और जब आप pyakra जाएंगे तो यहाँ पर भी ज़्यादा नहीं, दस मिनट आप रुक के कुछ फ़ोटोज़ क्लिक करवा के आगे बढ़ जाएं। आगे मैं इस जगह पे ही आपको ले जाऊँगा और वो भी एक पॉइंट है जिसका नाम आगे जानेंगे।
इन पाइन ट्रीज के साथ फ़ोटोज़ बहुत अट्रैक्टिव आती है, तो अपनी मेमोरीज़ के लिए फ़ोटोज़ ज़रूर क्लिक करवाएं। शूटिंग पॉइंट से केवल दो किलोमीटर और चलने पर आप आ जाते हैं वेनलॉक हिल्स पर, जिसकी एंट्री फीस तीस रुपये है।
भाई मैं तो आपको पाँच सेकंड में ले आया, लेकिन यहाँ तक चढ़ाई चढ़ने में समय लगता है। और उसके बाद ये लैंडस्केप व्यू आपकी आंखों के सामने होंगे। पिछली बार जब मैं यहाँ पे आया था तो मैंने एक बात बोली थी कि याद आ रही है मुझे लगता है, और अपने आप मेरे दिमाग में आ गई कि जो आप अपने लैपटॉप कंप्यूटर में स्क्रीन में लगाते हो ना व्यू वॉलपेपर के, वो ठीक सामने आपके यहाँ पर दिखाई देंगे अपनी नेकेड आइज़ से आपको। ये शूटिंग पॉइंट हुआ करती थी, अभी भी शूटिंग हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है, खूबसूरत तो है ही। अभी थोड़ी ग्रीनरी कम है, जब बरसात का टाइम होता है तो और भी ज़्यादा ये जो ग्रास है ग्रीन हो जाती है और भी सुंदर उस टाइम लगता है। अभी भी कोई कमी नहीं है। शूटिंग पॉइंट जब वो अजय देवगन और वो पुरानी हीरोइन माधुरी दीक्षित लुढ़कते थे ना वो गार्डन वाले में, वैसा ही कुछ ये पॉइंट है। यहीं पे वो ढलान है, इसी में लुढ़कते हुए शूटिंग हुआ करती थी गानों की। तो यहाँ पे आप ज़रूर आना। तीस रुपये की एंट्री फीस है जो कि आपके लिए पैसा वसूल है। ये pyakra रूट की थर्ड पॉइंट है।
यहाँ से सात किलोमीटर और चलकर आप pyakra वाटरफॉल तक पहुँच सकते हैं। हालांकि बरसात के दिनों में ही ये वाटरफॉल बढ़िया दिखता है, लेकिन इसी के पास की लेक में आप बोटिंग का भी एक्सपीरियंस ले सकते हैं।
ज़्यादातर टूरिस्ट pyakra की तरफ आते हैं और pyakra लेक वगैरह देख के चले जाते हैं, लेकिन उसके आगे आप थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे तो आपको ये सेंट मोनिका लेक भी देखने को मिलेगी। और यहाँ पर आपको क्राउड बिल्कुल नहीं दिखेगा। pyakra के साइड में टूरिस्ट काफ़ी आते हैं तो क्राउड अच्छा खासा होता है, लेकिन इधर बहुत शानदार नज़ारे आपको दिखते हैं, क्राउड फ्री। और दूर दूर तक आप देखो बढ़िया एकदम खूबसूरत व्यूज़ हैं और उधर थोड़ा सा विलेज वगैरह भी है। तो इस जगह पे थोड़ा आगे आप ज़रूर बढ़ना, आपको और अच्छे नज़ारे मिलेंगे।
ooty में आप कुछ टी फैक्ट्री और चॉकलेट फैक्ट्रीज भी देखने का एक्सपीरियंस ले सकते हैं। और ooty से लगभग सात आठ किलोमीटर दूर आप डोडा बेटा पीक पर भी जा सकते हैं, जो एक व्यू पॉइंट है। पर कई अलग अलग व्यू पॉइंट्स यहाँ से देखने को मिलते हैं। हालांकि ooty में और भी कुछ प्लेसेस थी, लेकिन अब मैं ooty में एक अलग एक्सपीरियंस के लिए निकल पड़ा।
ooty के आसपास में कुछ फॉरेस्ट रिजर्व है और आज मैं जा रहा हूँ यहाँ पर एक फॉरेस्ट में जो कि पड़ता है Masinagudi में। ये आप देख रहे होगे अड़सठ किलोमीटर है। वैसे तो ये रास्ता जाता है यहाँ से इक्कीस किलोमीटर ही बच जाता है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इस रास्ते पे जाने नहीं देते हैं, केवल लोकल जा सकते हैं, क्योंकि कहते हैं काफ़ी सारे जानवर वगैरह आते हैं और मतलब काफ़ी डेंजरस रोड है। इस वजह से अड़सठ किलोमीटर मतलब यहाँ से जाना पड़ेगा। तो अब यहाँ से इधर हम लोग निकल जाएंगे और पहुँचेंगे Masinagudi और दिखाते हैं वहाँ क्या है।
Masinagudi के इस रास्ते में जैसे ही आप टाइगर रिजर्व में एंट्री करते हैं, आपको कुछ एनिमल्स दिखाई देने लगते हैं।
तो वहाँ दिख रहा है हाथी और दांत उसके बड़े बड़े यहाँ से दूर से दिख रहे हैं। हालांकि घेराबंदी लगी हुई है, पर ये रैंडमली मतलब देखने में मतलब बड़ा सा हाथी है। <laughs> मज़ा आएगा यहाँ पे। हालांकि रोक नहीं सकते हैं गाड़ी, इसलिए फटाफट से चल दे रहे हैं आगे। मुदुमलाई टाइगर रिजर्व में तो मैं आ गया हूँ और फ़िलहाल यहाँ पर एक रिजॉर्ट में आया हूँ। यहाँ स्टे नहीं किया है, बट बुकिंग वगैरह जो सफारी की है मैंने यहीं से कराई हुई है। सो, अगर आप भी बुकिंग कराना चाहते हैं सफारी वगैरह की तो कॉन्टैक्ट डिटेल्स मैं दे दूँगा, और अगर यहाँ पर इस सुंदर से रिजॉर्ट में भी रुकना चाहते हैं तो वो भी मैं डिटेल वगैरह पूरी दे दूँगा, तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और पूरा ये पैकेज ले सकते हैं, तो आपके लिए बेटर ऑप्शन रहेगा। यहाँ पर सफारी क्योंकि करना फिर आपके लिए आसान होगा, बस यहाँ पर आएंगे और बढ़िया घूम लेंगे। अपनी जो जीप है वो आ गई है और जीप सफारी के लिए रेडी है और बैठ रहे हैं।
इसमें आपने कभी कंटेंट क्रिएशन में ये मतलब किसी का देखा है कि सक्सेसफुल नहीं हुआ?
अब देखते हैं कैसा एक्सपीरियंस मिलता है, कौन कौन से एनिमल्स देखने को मिलते हैं।
इस टाइगर रिजर्व में तीन रूट पर आपको घुमाया जाता है, जिसमें एक में केवल टाइगर दिखते हैं, दूसरे में बर्ड्स, हिरन, कुछ एनिमल्स और एलिफेंट्स देखने को मिलते हैं, तो वहीं तीसरे में यहाँ एक पहाड़ी पर ले जाते हैं जहाँ से पूरे रिजर्व का व्यू दिखाई देता है।
यहाँ पर जो हमारे गाइड हैं वो अब हमें उतार रहे हैं यहाँ पर कैक्टस खिलाने के लिए। <laughs> कैक्टस का भी फ्रूट होता है और यहाँ पे हम लोग उतरे भी हैं। आ, ये आप देखो,
Show me the hand. Spit the seeds.
ओ ये सीड्स है।
नहीं, इसको खा फिर सीड्स निकलेंगे,
Cow, cow.
okay Okay
Eat, eat it.
इसमें से सीड्स जो निकलेंगे वो फेंक देना।
हम्म मैं तो एक्सपेक्ट ही नहीं कर सकता था इस कांटेदार में भी इतना बढ़िया कलर होगा और इतने बढ़िया फ्रूट।
हम्म, तेरे दांत बिल्कुल गुटखा वाले, चुकंदर वाले। <laughs>
इसमें सीड्स हैं, बीज हैं।
प्लीज थूकने।
जब आप ये गाइड वाला टूर करते हो तो मज़ा आता है। मुदुमलाई जो टाइगर रिजर्व है, ओवरऑल ये कह सकते हो आप दो हिस्सों में बढ़ गया है। बांदीपुर टाइगर रिजर्व भी है जो कि कर्नाटका के हिस्से में है, और ये जो मुदुमलाई है ये तमिलनाडु के हिस्से में आता है। यहाँ पर लगभग एक सौ पैंसठ टाइगर्स हैं। और Masinagudi जो आप कहते हैं ना, जो नाम बड़ा क्यूट सा लगता है, जो मालगुडी डेज जैसा सुनते हैं ना, उसमें गुड़ी वाला शब्द था, वैसे ही कुछ फील आता है। पर इसका अर्थ है मसीना मीन्स, Masinagudi का पहले नाम हुआ करता था मसीनी गुड़ी, और मसीनी यहाँ के देव देवता हैं तो उनको पूजा जाता है यहाँ पर। मसीनी और गुड़ी का मतलब होता है टेम्पल, तो मसीनी का टेम्पल ऐसा कुछ नाम था जो कि बाद में Masinagudi पड़ गया। बाकी यहाँ पर आने के लिए अगर बेस्ट टाइम अगर आप देख रहे हैं तो आप समर तो अच्छा यहाँ पर है ही, क्योंकि उस टाइम सूखे हुए होते हैं, पत्ते कम होते हैं, तो एनिमल्स अच्छे से दिख जाते हैं। लेकिन उसमें भी आप मॉर्निंग में छः से आठ की सफारी करें और इवनिंग में अगर आप कर रहे हैं तो चार से छः की करें, वो सबसे अच्छा टाइमिंग होता है जब आपको एनिमल्स दिखाई देते हैं।
Masinagudi में आप पूरे साल आ सकते हैं और यहाँ की सफारी ढाई हज़ार से छः हज़ार रुपये तक की होती है और ये प्राइस डिपेंड करता है कि आप किस तरह की सफारी करना चाहते हैं और कितना एक्सप्लोर करना चाहते हैं। ooty की तीन दिनों की itinerary आपकी कुछ इस प्रकार हो सकती है। पहले दिन आप यहाँ की लोकल प्लेसेस जैसे botanical garden, rose garden, Ooty lake और डोडाबेट्टा व्यू पॉइंट कवर कर सकते हैं। वहीं दूसरे दिन आप यहाँ से टॉय ट्रेन का सफ़र करके coonoor जा सकते हैं, जहाँ पर आप coonoor के टी गार्डन्स, चॉकलेट फैक्ट्री या टी फैक्ट्रीज विजिट कर सकते हैं और कुछ व्यू पॉइंट्स भी घूम सकते हैं। वहीं तीसरे दिन आप प्याकरा रूट पर जाएंगे, जहां आप pine forest, six mile shooting point, Wenlock hills, Pyakra boat house और प्याकरा वाटरफॉल देख सकते हैं। एक दिन और है तो Masinagudi की ट्रिप पर जा सकते हैं और रास्ते में सेंट मोनिका लेक भी देख सकते हैं। होटल आपको यहाँ पर ठीक ठाक से दो हज़ार रुपये में पर नाइट टू एडल्ट्स के लिए मिल जाते हैं। वहीं मील्स पर आपका सात सौ रुपये प्रतिदिन का खर्चा आ सकता है। ट्रांसपोर्टेशन का आपकी पूरी ट्रिप के दौरान पाँच से छः हज़ार रुपये तक का खर्चा आ सकता है अगर आप फोर सीटर कार से घूमते हैं। अब अगर पर पर्सन पर खर्च की बात करें तो होटल तीन हज़ार, मील्स दो हज़ार, ट्रांसपोर्टेशन पर तीन हज़ार और एंट्री फीस और कुछ अन्य खर्चे मिला दें तो पाँच सौ रुपये। टोटल अगर आप करते हैं तो साढ़े आठ से नौ हज़ार रुपये में आप ooty की ट्रिप कर सकते हैं। सोलो ट्रैवलर्स हैं या बजट ट्रैवलर्स हैं तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज़ करते हैं और सस्ते होटल्स में रहते हैं या हॉस्टल में रहते हैं तो चार से पाँच हज़ार रुपये पूरी ट्रिप के दौरान आ सकता है। ooty में एयरटेल का नेटवर्क सबसे अच्छा आता है। प्लेस ये सेफ है और फैमिली और फ्रेंड या हनीमून कपल के लिए बेस्ट प्लेस है। ooty के आसपास अगर आप मैसूर, वायनाड या कुर्ग जाना चाहते हैं तो video आप चैनल पर देख सकते हैं और video पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और video को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तब तक मिलते हैं एक नई डेस्टिनेशन पर।